4 के प्रताप पलटन क्षेत्र में एक पुराना हनुमान शिव मंदिर है। इस मंदिर के चारों ओर सेना ने तारबंद कर दी है और वहीं जिसके चलते यहां पर जो जाने का रास्ता है वो ब्लॉक हो गया है। इस बीच रास्ता खुलवाने की मांग को लेकर स्थानीय लोग collectorate पहुंचे, जिसमें राम, लक्ष्मण और हनुमान के वेश में बच्चे भी शामिल रहे।
हिंदू मान्यताओं के अनुसार जब भी किसी संकट में इंसान फंस जाता है तो हनुमान से जुड़ी चालीसा का जाप कर वो संकट से बाहर निकलने की कोशिश करता है। इसी तरह की मान्यताओं के तहत अब alwar शहर में सेना जमीन पर बने hanuman mandir से जुड़े गेट को दोबारा से आम आदमी के लिए खुलवाने को लेकर स्थानीय लोग collectorate पहुंचे, जहां बच्चों ने हनुमान रूप धारण करते हुए अपनी बात को जिला प्रशासन के सामने रखा।
तो इसमें मैंने एक 5 सदस्यीय समिति गठित करने का निर्णय लिया है। ये 5 सदस्यीय टीम पूरी गंभीरता से प्रकरण को देखेगी, आगे भी परस्यू करेगी और जो आगे डिपार्टमेंट है उनसे भी बात करके जितना संभव जितना जल्दी हो सके 10 दिन में रिपोर्ट देके निस्तारण का प्रयास करेगी।
alwar के army क्षेत्र में बने इस मंदिर के गेट खुलाए जाने को लेकर जिस तरह का धरना प्रदर्शन चल रहा है और जिस तरह बच्चों ने कहीं ना कहीं हनुमान स्वरूप धरते हुए मंदिर का गेट खुलवाए जाने की मांग की है, ये बेहद ही अपने आप में एक धार्मिक आस्था से जुड़ा हुआ मामला है। ऐसे में प्रशासन का रुख भी सकारात्मक है, लेकिन देखने का विषय रहेगा कि आखिर ये गेट कब खुल पाता है। alwar से मैं khabar fast के लिए समर गुप्ता।